Good morning friends, welcome back to your channel MyCute Homegarden. तो फ्रेंड्स, जब मैं मॉर्निंग में अपने गार्डन पे गया तो मैंने देखा कि एक तुलसी के प्लांट पर बहुत बहुत सारी जो हनी बी है वो बैठी हुई थी और मुझे लगा कि उन्होंने अपना जो छत्ता है वो बना लिया है, पर छत्ता भी बना नहीं था। हनी बी जो है वो कलेक्ट हो रही थी और छत्ता बनाने की तैयारी कर रही थी। तो आप अपने गार्डन में अगर इस तरह की समस्या का सामना करते हैं और इन हनी बी को रिमूव करना चाहते हैं तो मैं आपको कुछ मेथड बताऊंगा जिससे इनको जो है वो रिमूव किया जा सकता है। तो आप देख सकते हैं कि मेरा तुलसी का प्लांट है और मेन चीज़ ये है कि हम, मैं ये चाहता हूँ कि जो ये छत्ता है, जो हनी बी है, उनको भी हार्म ना हो, प्लांट को भी हार्म ना हो, तो ये इजीली जो है वो इसको रिमूव किया जा सके। तो इस बारे में मैं सोच रहा था, पहले मैंने सोचा कि थोड़ा हिट छिड़क दिया जाए, पर मुझे बाद में पता चला कि हिट को छिड़कने से जो हनी बी है वो मर सकती है। फिर मैंने सोचा कि इसकी जो ब्रांच है उसको मैं कट कर देता हूँ और ब्रांच को जो है इधर आसपास कहीं पे फेंक दूँगा। तो यही तरीका मैंने पहले अपनाने की कोशिश की। तो ये आप देख सकते हैं कि इसकी ब्रांच को मैंने कट कर दिया है। तो ये इस ब्रांच को मैं उठा के फेंकने वाला हूँ, एक साइड में फेंक दूंगा। लेकिन मेन चीज़ क्या हुआ कि जब मैं अपने ब्रांच को फेंका तो वो जो हनी बी थी ना, वो मेरे लेमन के प्लांट पर आ गई। अब लेमन के प्लांट पे आ गई तो मुझे लगा कि भाई ये ब्रांच कट करने वाला जो आइडिया है वो सही नहीं है। तो मैंने क्या किया, स्मोक कर दिया। और स्मोक करने के लिए मैंने क्या किया कि जो अपने हमारे घर में जो सैक होता है, बोरी होता है, ये देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा कि इस बोरी से मैंने इसको जो है वो रिमूव करने, यहाँ पे थोड़ा सा आग लगा दिया तो धुआं हो गया। अब ये धीरे धीरे जितनी भी हनी बी यहाँ पर बैठी हुई थी वो सारी की सारी भाग गई। और आप देख सकते हैं कि हनी बी आपको यहाँ पे अभी भी घूमती, मतलब क्योंकि पंद्रह बीस हनी बी यहाँ पर बची हुई थी जो एकदम से नहीं जाने वाली थी। आपको नज़र आ रहा होगा इधर उधर घूम रही हैं। ये देखिए कितनी सारी अभी भी बची हुई हैं। तुलसी के प्लांट से तो पूरी गायब हो चुकी है वो मेरी, पर यहाँ से भी मुझे इसको रिमूव करना था। कुल मिला के मुझे पूरे गार्डन से इनको जो है वो रिमूव करना था। तो मेरे को सबसे अच्छा आइडिया यही लगा। इससे हमारे जो प्लांट है वो भी हार्म नहीं हुआ, हनी बी को भी हमें किल नहीं करना पड़ा और जितनी भी हनी बी थी हमारी वो सारी की सारी मैंने रिमूव कर दी। तो सभी हनी बी चली गई हैं और होप कि वो अपना छत्ता जो है वो दोबारा यहाँ पर नहीं बनाएंगी। तो उम्मीद करूँगा कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। Thanks for watching my video. We will meet in next video.